बीच आपको बड़ी और आहम जानकारी दे रहे हैं, बड़ी कबर सामने आ रही है, बड़ी कबर आहम जानकारी मतुरा से सामने आ रही है, मुखे मंतुरी योगी आधितुनात का मतुरा दोरा है, मतुरा को आज करोरों की सौगात मिलने वाली है, सिम योगी आधितुनात कई परियूजनाओं का शिलान्यास भी करेंगे और लोकारपन भी काना की नगरी में आने का सौभाग्य मिला यह कहना है सियम योग्या दितनात का बड़ी कबर हैं जानकारी आपको दे रहे हैं मतुरा से परियूजनाओं का लोकारपन अशिलान्यास हुआ है और से मतुरा में सर्वांगीन विकास हो सकेगा योजना समय से लागू की जा रही है सियम योग्या दितनात के अतिन जराइब बाके बिहारी के दर पर पहुचे प्रशाद ग्रहन किया और बाके बिहारी के दर पर प्राथना करते हुए सियम योग्या दितनात की तस्वीर भी आप देख पा रहे हैं तो आज मतुरा के लिए वेहद खास शन है क्योंकि सियम योगी आदितराद मतुरा वे मौजूद हैं और करोड़ों की सौगात मतुरा को सियम योगी दे रहे हैं इस बीच कई परियोजनाओं का शिला न्यास और लोकारपन सियम योगी आदितराद करेंगे मतुरा दोरा मतुरा को आज करोड़ों की सौगात मिली है तो इस बीच आपको वरानसी से बड़ी और हम जौनकारी दे रहे हैं काशी विश्वनात धाम के लोकारपन का एक साल पूरा हो चुका है बड़ी कबर हैं जो अनकारी काशी विश्वनात धाम के लोकारपन का एक साल पूरा और आज विश्वनात धाम में वश्गाट का भव्य आयोजन होगा इस दौरान धार्मेक और सांस्कृतिक कारक्रमों का आयोजन भी किया जाएगा बोले रात की काशी आज जो बंबं नजर आने वाली है क्योंकि लोकारपन को एक साल पूरा हो गया है और ये एक साल बेहत खास रहे हैं सौ करोड से जादा का चड़ावा पिछले एक साल में काशी विश्वनात धाम में चड़ा है प्रोजेक्ट काशी विश्वनात धाम और कारीडोर का एक साल पूर्ण हो गया है हमारे साथ बारांसी केंड विधान सुभा के विधायक सौरप स्रिवास्तों जी हम इनसे जानते हैं कि इस डीम पोजेक्ट से कितना बड़ा वारांसी और देश विधेश में परेटन को लेके वारांसी में कितना बड़ा लाब हुआ है सौरप जी कासी धाम बना और इसके बाद सौ करोन से जादे का चड़ावा यह वारांसी के परेटन के लिहाज से या आयात के लिहाज से या गंगा के लिहाज से आकाशी विछना धाम के लिहाज से किस नजरिये से इसको आप लोग देखने है यह जनता का आशिरवाद है ज एक वर्ष पूर काशिव शुनात धाम में दस से बारह हजार दर्शनार्थी लगभग रोज आते थे और यह भी धक्के खाते थे इन्हें भी कोई व्यवस्था नहीं मिलते थी आज आधानी प्रधानमंत्री जी इतना भव्य और देव्य धाम बनवा दिया है कि एक लाख लो इसका काशी की प्रतिव्यक्ति आय पर भी असर पड़ा है आज काशी का परिटन उद्योग काशी के होटल वाले काशी के रिक्षे वाले ओटो वाले चाय जलपान वाले सभी की आय में कई गुने के व्रिद्धी होई है सब आधरणी प्रधानमंत्री जी को इसका आशिरव सब्सक्राइब करेंगे लेकिन उससे पहले मतुरा जाएंगे जहां पर सियम योगिया दितनात क्या कुछ कह रहें सुनिये और इस सब्सक्राइब करते हैं आप सभी जनता जनारवन को इस सभी प्रयोजनाव को सब्सक्राइब कि प्रयोजन भूमी में हम सब को आने यहां पर वसने बगवान की श्रीड़ा भूमी को देखने का सब्सक्राइब के लस्तीक से हम सब को प्राप्त होता है कि एक लंबिल की राशत है हमारे पार और तंटेस इस मामने में बहुत सब्सक्राइब यहां पर बगवान से क्विष्ण की पावन जन भूमी होने के साथ ही रादे गानी और बगवान से क्विष्ण के लीडा की भूमी दी है बगवान से राम की जनम होने अयोट्या का उत्तर पुलेश में है बावा विष्वनात का पावन धांधी उत्तर पुलेश में है दुनिया की सबसे परिउत्र नदियों में से नदियां गंगा मैया का अस्रिवाद और यमना मैया का अस्रिवाद भी तक्वेश को प्राप्त होता है सबसे पड़ा दुनिया का सांस्कुर्टिक आयोगन यह अध तक्वेश के अंदर ही प्रियाकराज में कुम्ब की रूट में होता है और हम सब इस पारे में जानते हैं माम युद्वासनी का धाम इस दहा से ही पवित्वस्थल का समंद्ध है वह व्युत्तर नुदेश में है भग्मान राम ने प्रगासका उन्हें समय जिस दोल पर विथित्या थो अप्चत्रपूर्ट के उत्तर पुर्देश में है और भग्मान कुट से पुड़ेवे और भागवक की पहली कथा भग्मान सिक्रिष्ण के ही परंपड़ा में के पौत्र को सुनाने का सुधाग है जिस धरापर क्राप्वावाव शुक्ति नियुक्त प्रप्रदिश की तर्पिकर है और उस धरापर हम सब को नकेवाद जन्म लेने का भंगी अपनी कर्ण भूमिक आपकें से यहां पर सेवा का उसर का पहता है सौभायों से पोर्ब जन्मों के पोड़ों का यह संस्कार है आज हम सब तो सियम योगी आज़ितुनात एक तोर पर कहते हूं नजर आए कि उतर प्रदेश वो धन्म भूमी है जिसमें हमें सौभागे मिला है जन्म लेने का और इसके सर्वांगीन विकास का उतर प्रदेश सरकार को सौभागे मिला है और वो काम सरकार बकू भी कर भी रही है चले काशी का रुख करेंगे क्योंकि आयोध्या तो सिर्फ जाकी थी काशी मतुरा बाकी थी मतुरा की तस्वीर आपको दिखाई ये अब रुख काशी का होगा काशी में धर्मेंद्र चौबे जुड़े में हमारे साथ में धर्मेंद्र काशी विशुनात कॉलेडॉर को एक साल पूरा हुआ है और आज काशी बंबम है बंबम इसलिए नहीं है क्योंकि शिव से जुड़ा कोई तियोहार है बंबम इसलिए नहीं है क्योंकि आज सोमवार है के दर्सनारचियों की लंबी लाइन लगे हुई है लंबी सतार है और शापी की जो कजावाच हुए काश्य वाitzनाan भाम की ते पूरी किया है एक बर्पूर आज हुआ है और उसके उप्लक्स में तेवहार मनाया जा रहा है यह उस्तो मनाया जा रहा है काशिविष्णा भाम का और यहां प्रधालू दूर दराज पे आहिए है आज विष्णा जिया है एक तारपूर हुआ कैसा लग रहा है का में है के नंगा है और यहां पे टारपूर का रहा है यहां पे और मंदिर के मुख्य कार पालख है यह कूज म कर रहा है और यह अर्चन कर रहा है जो काशी विश्चनाथ भाम की एक वर्ष पूर्ष पूर्ष चारकाल होने लेकर पूरी तरह से पूर्ष नर्चन करा रहा है और सोड़ी देर में काशी विश्चनाथ मंदिर के मुख्यतारफालक जी से हम बात करने जा रहा है कि आखिर काशी जिस्टनाथ खाम की अभाज खटा क्या है ती परीशी की है और किस्टी बड़ी आने वाले किस्टे को बिल रही है तो दर्मेंद्र चौभी काशी से आपको काशी की अद्बू छटा दिखा रहे हैं जिसमें साफ तोर पर आपको नजर आएगा कि काशी तमिल समागम भी एक योगदान दे रहा है काशी की जो संस्कृती है उसका चहूर प्रचार प्रसार करने में काशी तमिल समागम का भी एक विशेश योगदान है और इस बीच धर्मेंद्र चौभी की कोशिश है कि वो प्रतनिदियों से बाचीत कर सके है दर्मेंद्र हो सके तो इनसे ये पूछे कि आज एक साल पूरे होने के बाद क्या कुछ प्रमुक आयोजन है जो काशी को और ज्यादा अभव्य बनाने वाले है आज एक साल पूर्ण हो गया है और क्या काशी में कि ठायोजन होना है जो आज सबाद और वद्धता उगर कराएगी यह जो जो हम लोगों का उधिये सी है कि जैसे पूरे एक साल में नगुद साथ परोट सदालू इस इस जाधा में आये तो इस तरह से उन्से रचाधा में शुटवाद हो इस तरह से जिस्टरे से सदालू भी शचा बढ़ी सदालू आ रहे है आके आने वाले समयमें यह मंदिर सदालू में नोगों का सा दिस्टरी नो इस जोए तो इससे रचाधा में नमा जवाद से जाधा का कि बस्टे नोया समय परोट इन्से दरह को से संदू है तो पूझा आईगे हमारे पास पासरे मोग से कारपलर पालत आपर कार्षी विश्वनात सदाल आप कहना है क क्यूकि दिन परते दिन कासी विश्वनात की आवाब औरते नजर आएगी क्यूकि ये देखे चासी विश्वनात मन्दीर है जो हो बर्ते जारही है अद्शब्ग कलपने पूरा करीडोर विश्वनात मेरा लिवी देवताओं का भात यहां हो गया आगुछ गुप दिर्श देखने को मिल रहा है, लगाता तर्फालों के बहुती हो रही है काच्य विशनाद दर्शन करें पिल क्या रही है, कैसा लग रहा है एक साल कूल होगा एक आच्य विशनाद भाव में चाह कहना चाहेंगी लगाता यहाँ दर्सनार्थी बढ़ रहा है तो कुझा देख रही है वहाँ से दर्सनार्थी आई हूँ है इनका कहना है की बहुत कुछ बदला है पहले जूली जूल था शापी विच्वनाथ की अभाँ और शाटा कुछ और नजर आ रही है और बहुत अफ़ा लग रहा है आंके पूजा अफ़ा लग रहा है आज वनहित याजगा पर फिर से सुनवाई होगी सुनवाई के बाद तारीकों के एलान पर पैसला होगा बड़ीकबर एम जानकारी आपको दे रहे हैं हाई कोट की लखनाव बेंच में सुनवाई चल रही है सुनवाई के बाद ये निकाय चुनाव के तारीकों को लेकर पैसला होगा कि आखिरकार कब एलान किया जाए चले ग्राउंड जिरो का रुक करते हैं अनूप हमारे साथ में ग्राउंड जिरो से जुड़े हूँ है अनूप क्या कुछ अपडेट है लेकिन निकाय चुनावों को लेकर के जिस तरीके से ना सिर्फ बीज़ेपी ना सिर्फ सपा हर कोई आक्टिव मोड में है दुरंदरों का जमावडा ग्राउंड जिरो पर उत्रा हुआ है लेकिन इस बीच हाई कोट का हडल की निकाय चुनावों की तारीकों का एलान तब होगा जब हम फैसला सुना देंगे पर पार्टिव कर रही है पर फीर भी लगाती हो गई है उन्हीं चाहिए पर पार्टिव मोड में है कोट ने क्या कुछ निर्ड़ लिया है याचिका में इस बात का जिक्री किया गया है कि ओबी सी कोटा होता है जो सुप्रिम कोट का आधेस है उसके विपरीत जो परिशमन जारी किया गया है जो आरच्चन है उसके विपरीत जारी किया गया लिशित रूप से इसको लेकर ज पुजाए इत्वात की जानकारी मिलेगे कि हाई कोड ने क्या कुछ आदेश दिये हैं सरकार से क्या कुछ हलप नामा मांगेगे या फिर इस मामले पर सरकार क्या कुछ जवाब देगी तमाम जो सवाल इसमें उठते हैं क्योंकि लगातार परिसमन जारी होने के बाद एक सप् अपनी आपत्ती दर्स कराएं उतर प्रदेश में सबसे बड़ा राजनीतिक जो दल है समाजवादी पार्टी उसने आपत्ती भी दर्स कराई थी कि इसको एक बार फिर से पुना सग्यान लिया जाए और जो आरक्षड की सूची जारी हुई है उसको एक बार संसोधित किया होगा कि हाइकोड क्या कुछ सराश सरकार को आदेश देगा निर्वाचन हयो क्या क्या आदेश देगा या फिर इस सूची में कोई सुधार होगा या छै blijका को खारिज करेगा आज है कघूड़ी दिर बाद हाइकोर्ट के सुनवाई किया बात जानकारी मिल जाएंगी हाइ बख्ष हाई कोट के फैसले पर आपत्य दर्च करा दे और एक विरोध का जो चलन अमूमन उतर प्रदेश में सडकों पर विरोध होने लग जाता है वो विरोध देखने को मिल जाए दोनों ही इस्थती में नुकसान निकाय चुनावों की तारीखों में डिले का होने वाला है बिल्कुल पूजा विपक्ष का काम है अगर किसी सरक्सत्ता पर से गलती होती तो उसको सुधार कराए उसकी आवाज उठाए मुझे लगता यही विपक्ष ने किया भी आया और इस याचिका दोरा जिस तरीके से आरोप लगाए गए है लेकिन मुझे लगता हाई कोट दो मामलों पे कह सकती सरकार से या फिर सराज सरकार से हलप लामा मांग सकती है कि किस आधार पर आक्षड दिया गया है उसको लेकर अगली डेट तक सराज सरकार इसका जवाब दे सकती है या फिर अगर तमाम सबूत याचिका द्वारा प्रसुत किये होंगे तो कोई आदेश पी दे सकती है रास्तरकार को इसको दोबारा एक बार फिर से परिसमन कराया जाए इसकी दोबारा एक बार फिर से आरक्षड लागू की आरक्षड की सूची दुबारा जारी की जाहे पूजा अगर पक्ष में फैसला आता है तो क्या हो सकता है और पक्ष में फैसला आता है तो क्या हो सकता है कुल मिलाकर के कहने का मतलब बस इतना है कि निकाय चुनावों की तारीखें आपकी सोच से थोड़ा ज्यादा डिले होने वाली है वक्त यहां पर एक और बड़ी खबर का है बड़ी खबर एम जानकारी सामने आ रही है बड़ी खबर एम जानकारी इस वक्त के आपको दे रहे हैं निकाश रोव को लेकर कि केश्व प्रसाद मौरे का बड़ा बयान सामने आया है निकाश रोव में बी जे पी को बड़ी जीत मिलेगी यह कहना है केशव प्रसाद मौरे का टिपल इंजन की सरकार बनेगी विकास होगा यूपी में सफाका राजनेतिक भविश्य बहतर नहीं है ये वही केशो प्रसाद मौर हैं जिनोंने जिस दिन उपचुनावों के रिजल्ट सामने आ रहे थे बोर्ड में उठते ही सबसे पहला ट्विट किया मैनपुरी के और चुनावों में जो परिणाम आएगा वो 2024 में अधारित करेगा लेकिन फिर वो ट्विट डिलीट कर दिया था तौकीर जुड़े हुए हैं तौकीर देखे एक तरफ सुनवाई चल रही है लखनाव बैंच में दूसरी तरफ केशो प्रसाद मौरे का इस तरीके का बयान की निकाय चुनावों में जीत तो हमारी होगी और जनता ट्रिपल इंजन की सरकार बनाएगी और विकास भी तेज से होगा तो नेता जी के देहान के बाद मैंपूरी में जीत का जिक्र भी किया था यहां पर केशो प्रसाद मौरे ने हाला कि उस ट्विट को बाद में डेलीट कर दिया अब निकाय चुनावों को लेकर केशो प्रसाद मौरे का बयान सामने आया है उन्होंने साफतोर पर कहा कि सूबे के अंदर ट्रिपल इंजन की सरकार बनेगी और ये ट्रिपल इंजन की सरकार विकास करेगी ग्राउन जिरो से तौकीर जुड़े हैं हमारे साथ में तौकीर देखे बयान वीर हैं दोनों ही डिप्टिस सीम फिर चाहे वो ब्रजेश पाठाकों केशो प्रसाद मौरे हो या फिर कोई और लगातार बयान सामने आते रहते हैं अब निकाय चुनावों को लेकर की बयान आय ही हैं माना यह भी जा रहा है कि एक से डिल गंटे बाद फैसला आएगा क्यूंकि हाई कोट ने कहा था कि सुप्रीम कोट की ट्रिपल लेयर टेस्ट है उसको अपनाया नहीं गया राश सरकार की तरफ से कल फिलहाल इसी बात पर सुनवाई हुई थी और याचिका करता जो व सबसे जादा राजनीत का बड़ा हिस्सा भाजपा के पास है सबी बड़े पदों पर ओविसी की नेता नजर आते हैं और ओवी सी यानिके यू कह सकते हैं कि आगर चोवन परसंट ओवी सी उत्तरप्रदेश में है तो उसमें सबसे बड़ा वर्ग भाजपा के साथ रहता है और यही वज़ा है कि पहले भी उत्तरप्रदेश सरकार बनी और हो सकता है कि यही वर्ग और यही वर्ग पर मजबूती से पकड़ बीजेपी के इस बयान के पीछे का रीजन हो बहुत शुक्रिया तौकीर हमारे साथ जोडने के लिए हम जोनकारी ग्राउंजिरो से सार्ज करने के लिए वक्तियां पर छोड़ा से ब्रेक का है ब्रेक के उस पार खबरों का सफर लगातार जोरी है बने रहे जनता टीवी के साथ क्योंकि हम आपकी ताकत नमस्कार